मल्लिकार्जुन खरगे ने सरकार पर बोला हमला, कहा L I C के पैसे का हो रहा दुरुपयोग। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आने के बाद से विपक्षी दल सरकार पर हमलावर रुख अपनाए हुए हैं। इस बीच कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने भी ट्वीट कर सरकार को निशाने पर लिया है। मल्लिकार्जुन खरगे ने भारतीय जीवन बीमा निगम को लेकर सरकार से तीखे सवाल पूछे हैं और उन सवाल पर भी सवाल उठाए हैं। खरगे ने ट्वीट कर साधा सरकार पर निशाना। मल्लिकार्जुन खरगे ने ट्वीट कर लिखा कि सरकार ने भारतीय जीवन बीमा निगम का नाम बदलकर करोड़पतियों के लिए निवेश लूटो, लूट इन्वेस्टमेंट फॉर क्रोनिज कर दिया है। उन्होंने लिखा है कि L I C के शेयरों में केवल दो दिनों में बाईस हजार चार सौ बयालीस करोड़ का नुकसान हुआ है। L I C अडानी की प्रमुख इकाई में अधिक पैसा लगा रही है, जबकि उनतीस करोड़ पॉलिसी धारक L I C से जुड़े हुए हैं। कांग्रेस ने ली थी सेबी से जांच की मांग। इससे पहले कांग्रेस ने अडानी समूह पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की सेबी से जांच कराने की मांग की थी। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा था कि आरोपों की भारतीय वित्तीय प्रणाली की स्थिरता और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार भारतीय रिजर्व बैंक और सेबी द्वारा जांच की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि भारतीय जीवन बीमा निगम और भारतीय स्टेट बैंक जैसे वित्तीय संस्थानों के अडानी समूह के उच्च जोखिम वाले संस्थानों को वित्तीय स्थिरता प्रदान करने से उन करोड़ों भारतीयों पर प्रभाव पड़ता है जिनकी बचत वित्तीय प्रणाली के इन स्तंभों द्वारा की जाती है। क्या है मामला? बता दें कि अदानी ग्रुप को लेकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई है, जिसके बाद अदानी ग्रुप की कंपनियों के शेयर तेजी से नीचे आए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गौतम अडानी को एक दिन में लगभग छह बिलियन डॉलर लगभग अड़तालीस हजार छह सौ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। हिंडनबर्ग के आरोपों के बाद गौतम अदानी के नेटवर्थ में लगभग पाँच प्रतिशत की कमी आई है।